Hello everyone, welcome you all at the MS Tutorial. Hope you all doing good. तो अभी अभी ipate ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे एग्जामिनेशन जो फर्स्ट एग्जामिनेशन है ipate का उसके बारे में नोटिफिकेशन दिया है कि कब से हमारा एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। यहाँ पे आप डेट देख सकते हो, उन्होंने डेट जो है एग्जामिनेशन का डिसाइड किया है आपका टेंथ ऑफ अक्टूबर, अलेवन, सेवनटीन और एटीन, ठीक है। यानी आपका ऑलमोस्ट वन वीक जो है आपका चलेगा एग्जामिनेशन, और आज एटीन्थ है तो ऑलमोस्ट आपके पास वन मंथ का टाइम है, ठीक है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे ये है कि एग्ज़ाम जो होगा आपका घर से ही होगा, आई I mean mean, आपको किसी एग्जामिनेशन सेंटर पे नहीं जाना पड़ेगा। आप एग्जामिनेशन अपने ही प्लेस पे जहाँ पे भी हो, आप साइबर कैफ़े में या तो फिर खुद के लैपटॉप से आप दे सकते हो एग्जामिनेशन, ठीक है। एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पे साफ साफ उन्होंने बोला है कि candidate will be able to take the exam from their homes, cyber cafe और any other place near their homes where a laptop, desktop computer is available with internet connectivity, ठीक है। तो अब ये तो ऑब्वियस है कि अब जब एग्जामिनेशन घर पे होगा तो इसका मतलब वो कुछ ऐसा सिस्टम बनाएंगे जिससे कि आप कोई चोरी एंड ऑल नहीं कर पाओ या तो फिर चीटिंग एंड ऑल को रोकने के लिए, तो उसके लिए वो यहाँ पे जो है मशीन लर्निंग टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे। It means आपको सिंपल सा जैसे आपका माइक्रोफोन का भी डिटेक्ट किया जाएगा, आपके कैमरा का यूज किया जाएगा आपके फेस रिकॉग्निशन के लिए, तो वो सब के बारे में भी इन्होंने यहाँ पे बोला है, ठीक है। यहाँ पे कंप्लीट अगर एग्जाम गाइडलाइंस आप पढ़ोगे तो इसमें आपको पता चलेगा। यहाँ पे जैसे देखो दिया होगा candidate must have the work station in the comfortable place. Candidate को अपने वर्क स्टेशन पे भी रहना है जहाँ पे भी वो कंफर्टेबल हो। कैंडिडेट को जो है सात से दस दिन पहले एग्जामिनेशन के मॉक टेस्ट करवाया जाएगा और मॉक टेस्ट का जो आपका लिंक रहेगा आपका एडमिट कार्ड पे रहेगा, ठीक है। और एडमिट कार्ड आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर तक आने वाला है या उससे एक दो दिन डिले हो सकता है, तो वहाँ तक का उन्होंने डेट दिया है। और यहाँ पे उन्होंने बोला है कि remote protecting system of online exam will be verify identity of online candidate, मतलब वो मशीन लर्निंग टेक्निक का यूज करके आइडेंटिटी जो है कैंडिडेट का वो उसको वेरीफाई करेंगे। आई I mean mean, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया तो उसका हो सकता है आपको फोटो दिखाना पड़ेगा, आपको फेस रिकॉग्निशन यहाँ पे होगा। यहाँ पे देखो face ID and continuous facial recognition, continuous facial recognition का मतलब हुआ पूरे एग्जामिनेशन टाइम में आपका कैमरा ऑन रहेगा और वो आपका फेशियल रिकॉग्निशन करते रहेगा, ठीक है। कैंडिडेट को शायद उसके लिए यहाँ पे कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करवा जाएगा। यहाँ पे बोला गया will prompt to download a light weight application, ठीक है। तो वो जो भी होगा उसके रिगार्डिंग नेक्स्ट में आएगा कुछ दिनों में। फिलहाल अभी उन्होंने बोला है कि हम एग्जामिनेशन जो है आपका घर से लेंगे तो किसी को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक अच्छी बात है, कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में अभी ट्रांसपोर्टेशन का भी इशू है, ओके। और जो ऑपरेटिंग सिस्टम एंड ऑल चाहिए रिक्वायरमेंट आपको इंफ्रास्ट्रक्चर का, वो इन्होंने बोला है कि ऑपरेटिंग सिस्टम आपका विंडोज हो सकता है या तो फिर अगर आपके पास मैक है और आपके पास अगर क्रोम बुक एंड ऑल है तो वहाँ पे भी आप दे सकते हो एग्जामिनेशन। सीपीयू आपका टू जी बी मिनिमम है यहाँ पे प्रोसेसिंग एंड ऑल, और बैकअप पावर बैकअप आपका थ्री, थ्री आवर्स का एग्जाम है तो आपका पावर बैकअप थ्री आवर्स का होना चाहिए। ओके, आपके पास वो डेस्कटॉप, डेस्कटॉप और लैपटॉप होना चाहिए। आप जो है सेलफोन से एग्जामिनेशन नहीं दे सकते, आपके पास डेस्कटॉप या लैपटॉप दोनों में से कुछ एक होना चाहिए। ओके, और इसमें वेबकैम भी होना चाहिए विथ हाई रेजोल्यूशन, बिकॉज यहाँ पे देखो बोला गया वेबकैम 800 इंटू 600 और रेजोल्यूशन और हायर विथ क्लीन लेंसेज, जिससे कि आपका फेस रिकॉग्निशन ठीक से हो सके। इंटरनेट कनेक्टिविटी आपके पास वन एम बी पी एस स्पीड होना चाहिए डाउनलोड स्पीड, और five one two K B P S uploading speed होना चाहिए। मिनिमम आपको वन जी बी डाटा लगेगा थ्री आवर्स के एग्जामिनेशन में। ओके, यहाँ पे आपका माइक्रोफोन डिटेक्ट करेगा, इट मीन्स अगर आप एग्जामिनेशन के टाइम पे कुछ बोलोगे तो they will detect you, and अगर कुछ भी अनवांटेड थिंग्स करते हुए पाया गया तो वो आपको सस्पेंड कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे वेब ब्राउजर के बारे में इन्होंने बोला कि मोजिला फायरफॉक्स या तो फिर आप गूगल क्रोम में दे सकते हो, और ब्राउजर का कॉन्फ़िगरेशन जावा स्क्रिप्ट एंड ऑल होना चाहिए। ठीक है, तो ये बेसिक थिंग्स है जो आपके पास इतनी इंफ्रास्ट्रक्चर आपको अवेलेबल करवाना पड़ेगा। अगर आपको एग्जामिनेशन देना है तो मतलब इतने का आपको जुगाड़ करना पड़ेगा। ठीक है, और यहाँ पे जनरल गाइडलाइंस लाइक आपको किसी प्राइवेट एरिया में देना है जहाँ पे कोई आए जाए नहीं, आपको नॉइज एंड ऑल नहीं होना चाहिए उस एरिया में। ठीक है, कोई डिवाइस में अगर नॉइज हो रहा है तो उसको ऑफ कर दें। आपका फेस जो है क्लियरली विजिबल होना चाहिए। आपको प्रॉपर लाइटनिंग रखना पड़ेगा जहाँ पे आप एग्जामिनेशन दोगे ताकि आपका फेस रिकॉग्निशन ठीक से हो, हो सके। ओके, और कोई भी extra browser and tabs and windows and all open नहीं करना होगा आपको। डायरेक्टली आपको देखो इस तरह से आपको आगे बैठना होगा वेबकैम के सामने। ओके, इंटीग्रिटी गाइडलाइंस यहाँ पे दिया हुआ है कि आपके पास वैलिड फोटो आईडी रहना चाहिए। ठीक है, in order to verify your photo identity you will be asked to show a photo ID card. You may use Aadhaar, PAN card, driving licence and all. तो आपके पास एक फोटो आईडी होना चाहिए जो कि आपको लैपटॉप के स्क्रीन के सामने, वेबकैम के सामने दिखाना पड़ेगा आपके आइडेंटिटी प्रूफ के लिए। ओके, उसके बाद आपके पास सिंगल मॉनिटर होना चाहिए, कीबोर्ड आप रख सकते हो और माउस रख सकते हो। ओके, कोई भी ब्रेक आपको नहीं मिलेगा ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन। जो भी आपको वॉशरूम एंड ऑल करना है, पानी एंड ऑल पीना है, वो सब कुछ आप पहले ही कर लेंगे। ठीक है, मल्टीपल मॉनिटर जो है वो सब डिसेबल रहेगा। ऐसा नहीं कि आप मॉनिटर के पीछे आप दूसरा एक मॉनिटर रख दो, आप पता नहीं ये सब वो कैसे पता करेंगे, इसके लिए क्या टेक्नोलॉजी यूज करेंगे और कितना इफिशियंट होगा उनका टेक्नोलॉजी, ये तो मॉक टेस्ट के बाद ही पता चलेगा। बट इनका ये सब गाइडलाइंस है, जैसे आप कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते, स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हो, कैलकुलेटर का यूज नहीं कर सकते हो, स्क्रीन कैलकुलेटर आपको दिया जाएगा एग्जामिनेशन में, जैसे गेट में दिया रहता है। ठीक है, टेकिंग प्रिंट ये प्रोहिबिटेड है। उसके बाद आपका कोई फिजिकल बुक अलाउ नहीं होगा, कोई डिजिटल रिसोर्सेस अलाउ नहीं होगा, कोई डिजिटल नोट्स आप यूज़ नहीं कर सकते हो, फिजिकल नोट भी आप नहीं यूज़ कर सकते हो, हेडफोन का यूज आपको नहीं करना है, कोई personal item like keys, wallet, mobile devices and all ये सब यूज़ नहीं करना है आपका। स्कैनिंग और टेकिंग पिक्चर ये सब अलाउड नहीं होगा, जैसे आप, आप सामने बैठे हो और नीचे से आप फ़ोन, फ़ोन से फोटो एंड ऑल खींच दो तो ये सब अलाउ नहीं होगा। ओके, अब ये सब कुछ पे कैसे वो कंट्रोल करेंगे और कैसे चीटिंग को कम्प्लीटली रोकेंगे, और फेथफुली तरीके से एग्जाम लेंगे, ये अब उनका इशू है। अब देखते हैं सिस्टम इनका कैसा है, बिकॉज अभी रिसेंटली यूनिवर्सिटी एग्जाम्स ने भी ऑनलाइन एग्जामिनेशन लेने का कोशिश किया और बहुत ज़्यादा इशू था रिगार्डिंग द एग्जामिनेशन, और टेक्निकल इशू भी बहुत ज़्यादा आया, टेक्निकल ग्लिच भी बहुत आया। तो अगर टेक्निकल कोई ग्लिच आया, एग्जामिनेशन देते देते कुछ हो गया आपका मान लो, तो उसके लिए इन्होंने क्या ऑप्शन दिया है एंड ऑल, तो वो सब अभी डिटेल इन्होंने दिया नहीं है, उसके बारे में देंगे तो I will inform you guys. और ipate एग्जाम के बारे में आप सबको पता ही होगा कि ये फर्स्ट टाइम एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जा रहा है फॉर ऑल इंजीनियरिंग स्टूडेंट। और इसका जो सिलेबस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसका बेसिक सिलेबस है, ठीक है। इस बेसिक सिलेबस में आप देख लो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, और आपका उसके बाद हो गया इसमें एनालिटिकल रीजनिंग, एंड उसके बाद आपका डाटा इंटरप्रिटेशन, ये सब बेसिक थिंग है जो कि सभी को रहेगा, इंग्लिश कम्युनिकेशन, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बेसिक थिंग्स है और ये भी आपको कॉमन रहेगा सभी डिसिप्लिन के लिए। Project management, health safety and risk management, उसके बाद आपका environmental laws, social responsibility and ethics, तो ये बेसिक थिंग्स है। और उसके बाद जो थर्ड आपका सेक्शन आएगा कॉग्निटिव वाला, उसमें आपको फिजिक्स केमिस्ट्री रहेगा, मतलब आपका बेसिक जीएस रहेगा, ओके, जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और ये भी आपका कॉमन है सभी ब्रांच स्टूडेंट के लिए, और ये आपका दस मार्क्स का दस क्वेश्चन होगा, ठीक है, ओके। और फिर जाके आपका आता है रिस्पेक्टिव इंजीनियरिंग डिसिप्लिन वाला, जिसमें आपको 50 क्वेश्चन रहेगा और 50 मार्क्स रहेंगे। और इसका सिलेबस जो है ऑलमोस्ट गेट जैसा है, ये सिलेबस यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये अगर आपको सिलेबस चाहिए तो आप telegram group में ज्वाइन हो जाओ, मेरा एक telegram group है, चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या तो फिर आप जो है टाइप कर सकते हो M S mechanical mechanical tutorial, ठीक है, M S mechanical tutorials type करोगे तो वहाँ से भी आपको मिल जाएगा, ओके। इस ग्रुप में मैं आपको preparation के लिए जो भी मटेरियल्स होगा वो प्रोवाइड कराऊंगा इस एग्जामिनेशन के लिए, ओके। और ये सिलेबस आपको चाहिए तो ये भी मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। तो अब आप इसके अकॉर्डिंग जो है बहुत कम टाइम है, तो आप अपना preparation एंड ऑल स्टार्ट कर दीजिए, और जितना ज़्यादा हो सकेगा मैं भी इसके रिगार्डिंग preparation के लिए वीडियोज़ अपलोड करूँगा, ओके। और सभी स्टूडेंट को ये भी पता हो कि preparation के लिए ipate ने भी मटेरियल्स और videos and test series and all provide किया है, तो आप वहाँ से भी रेफर कर सकते हो, आपको क्वेश्चंस का आइडिया लग जाएगा, ओके। तो होप आपको क्लियर हुआ होगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप ms tutorial को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड से भी इसे शेयर करें। और अगर कोई डाउट है रिगार्डिंग इट तो आप comment में मेंशन करें, I will try to sort out. Thank you so much and good luck.